जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रवदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल में पुनः आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन और मां भगवती का आशीर्वाद आप सभी के जीवन में हमेशा बना रहे। मां भगवती आप सभी के विघ्न बाधाओं का हरण करें, यही मां भगवती के चरणों में करबद्ध प्रार्थना है। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज हम बात कर रहे हैं मिथुन राशि के जातकों का फरवरी 2023 का महीना कैसा रहेगा। तो आप सभी लोग वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें और जो पहली बार हमारे चैनल में आज जुड़ रहे हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो समय-समय अनुसार आप तक पहुंच सके। तो अब बात करते हैं मिथुन राशि के जातकों का जो फरवरी 2023 का महीना है वह कैसा रहेगा। तो सर्वप्रथम बात करेंगे आपके पारिवारिक जीवन की। तो फरवरी 2023 में आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा मिथुन राशि के जातकों को। तो यह माह पारिवारिक जीवन के लिए शुभ और अशुभ दोनों ही रहने वाला है। जहां एक ओर माह की शुरुआत में शुभ फल देने के साथ होगी तो वहीं यह माह का शुरुआती भाग जो है बहुत शुभ फल देने वाला होगा, तो वहीं तीसरा सप्ताह आते आते जो है परिस्थितियां बदलेंगी और विपरीत परिस्थितियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। हालांकि इस महीने जो है फरवरी महीने में इस समय यदि आप प्रतिरोधात्मक शक्ति के से कार्य करेंगे तो स्थिति जो है वह संभल भी जाएगी और माह के अंत में पारिवारिक यात्रा पर भी आपको जाना पड़ सकता है। घर के लोग आपसे प्रसन्न तो दिखाई देंगे, लेकिन उन्हें आपकी कोई बात भी खटक सकती है। किसी काम को करने से पहले अपनी माता से इस बारे में पूछ लें तो बेहतर परिणाम आपको मिलेंगे। यात्रा पर जाते समय आपको पूरी सावधानी बरतनी है, पूरी सावधानी का आप ध्यान रखें किसी भी यात्रा पे जाते हुए। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की फरवरी 2023 में अनुसार जो है आपका व्यापार और नौकरी कैसी रहेगी। तो यदि आप कारोबारी हैं तो कारोबार में सम्मिलित हैं तो यह माह आपके लिए सामान्य रहने वाला है। व्यापार में ना तो आपको ज्यादा घाटा होगा ना ही ज्यादा लाभ होगा, अर्थात यह माह जो है व्यापारियों के लिए सामान्य रहने वाला है मिथुन राशि के जातकों के लिए। किसी चीज की अति करने से आपको इस महीने बचना है और बाजार में जो है स्वभाव में अपने बाजार में जो रहते हैं, जो व्यापार करने वाले हैं, उन्हें अपने स्वभाव में जो है मैत्रीपूर्ण व्यवहार रखना होगा। यदि आप जो है नौकरी करते हैं तो इस माह कुछ ऐसे प्रोजेक्ट भी आपको मिलेंगे मिलेंगे जो आपकी प्रतिभा से में जो है प्रतिभा में निखार लेकर के आएंगे। बॉस आपको कुछ विदेशी प्रोजेक्ट के काम पर भी लगा सकते हैं। ऐसे में किसी भी अवसर को हाथ से आपको जाने नहीं देना है। सरकारी अधिकारी भी इस माह अपने काम में उन्नति को देखेंगे।
बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों का फरवरी 2023 के अनुसार शिक्षा और करियर कैसे रहेगी। तो अगर आप मिथुन राशि के जातक कॉलेज में हैं तो अपने सीनियर का आपको सम्मान करना है, क्योंकि वे आपके बहुत काम आने वाले हैं और किसी काम में अगर फंसे हुए हैं तो और कोई कार्य पूरा अगर नहीं हो पा रहा, कोई कार्य में आप फंसे हैं, कोई कार्य पूरा नहीं हो पा रहा है, तो इस माह उसमें सफलता मिलती हुई दिख रही है और वह आसानी से पूरा भी हो जाएगा। स्कूल में पढ़ रहे जो छात्र हैं या कोई कोर्स कर रहे हैं तो उन्हें अन्य गतिविधि में जो है या कोई अन्य गतिविधि आप कर रहे हैं तो उन्हें जो है अच्छा प्रदर्शन इस महीने वह लोग कर सकते हैं। यदि आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो इस माह जो है वह सामान्य रहने वाला है। हालांकि इस माह किसी दोस्त जो है कोई दोस्त आपका मार्गदर्शक कर सकता है, मार्गदर्शक बन सकता है, जो आगे चलकर आपके बहुत काम आने वाला है। बात करेंगे फरवरी 2023 के अनुसार मिथुन राशि के जातकों का प्रेम जीवन कैसा रहेगा। तो यह माह जो है प्रेम जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। स्कूल या कॉलेज में किसी का आप पर जो है दिल आ सकता है, लेकिन वे आपसे कहने वाले नहीं हैं। यदि आप पहले से ही किसी के साथ प्रेम संबंध में हैं तो उसके साथ भविष्य को लेकर रणनीति बनाएंगे तथा आगे क्या किया जाए इस पे भी आप विचार करेंगे। वैवाहिक जीवन में जो लोग हैं उनके लिए यह माह शुभ रहेगा और जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा। आपका पार्टनर जो है आपके काम में हाथ बटाएगा और जिससे वह काम जल्दी ही बन जाएंगे। यदि विवाह की प्रतीक्षा में है तो इस माह कुछ अच्छे रिश्ते भी आपको आएंगे, आपके लिए आएंगे, लेकिन कुछ बात नहीं बन पाएगी। अब बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों को स्वास्थ्य कैसा रहेगा फरवरी 2023 में। तो इस माह जो है स्वास्थ्य की दृष्टि से आपके लिए यह बिल्कुल भी अच्छा समय नहीं है। माह की शुरुआत में जो है दांतों की समस्या आपको परेशान कर सकती है और कुछ दिनों तक दर्द भी रहेगा। माह के अंत में जो है पेट संबंधित समस्याएं भी परेशान करेंगे, इसलिए खान पान को सही आपको रखना है और बाहर का खाना आपको बिल्कुल नहीं खाना है। इसी के साथ जो है माह के मध्य भाग में जो है किसी बात को लेकर चिंतित भी रहेंगे और क्या किया जाए और क्या नहीं किया जाए, इसलिए आप ऐसी स्थिति में, भ्रम की स्थिति में आप रहेंगे। काम को लेकर भी परेशानियां होंगी, जिस कारण मानसिक तनाव भी आपका बढ़ सकता है, तो ध्यान से आपको रहना है। बात करेंगे आपके लकी नंबर की, तो मिथुन राशि के जातकों का आठ लकी नंबर होगा, इसलिए आठ नंबर को ज्यादा प्राथमिकता आपको देनी है। लकी रंग की बात करें तो लकी रंग आपका होगा भूरा और भूरे रंग को आपको ज्यादा प्राथमिकता देने की आवश्यकता है। किन बातों का आपको ध्यान रखना है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए प्रतिदिन योग अभ्यास आपको करना है, जिससे आपका शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य बिल्कुल अच्छा रहेगा। और रात को सोने से पहले आपको 10 से 20 मिनट तक ध्यान लगाने की आवश्यकता है, यह भी आप जरूर करें। और मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का आपको पाठ करना है, जिससे आपके जीवन के जो विघ्न बाधाएं हैं वह हनुमान जी महाराज हरण कर लेंगे। आपको समय समय पे अपने किसी कुछ निर्धन व्यक्तियों को, आसपास के जो निर्धन व्यक्ति हैं उनकी सहायता करनी है और भूखे लोगों को भोजन आपको कराते रहना है। विशेष क्या करना है कि माह की शुरुआत में आपको सुबह से ही, माह जब जैसे ही फरवरी का महीना शुरू होगा तो सुबह प्रतिदिन आपको सुबह जो है दो गिलास गर्म पानी पीने की आदत डालनी है। यह माह क्योंकि आपका स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए शुरू से ही दो गिलास गर्म पानी आप सुबह प्रतिदिन पिएं तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा और शरीर से जितनी भी अशुद्धियां हैं वह बाहर निकलेंगी। इसलिए प्रतिदिन दो गिलास पानी गर्म पानी के आप जरूर पिएं तो आपका स्वास्थ्य जो है बहुत ही सुंदर रहने वाला है। तो यह उपाय आप जरूर करें, जिससे आपका जो है फरवरी का महीना जो है बहुत ही आनंदमय व्यतीत होगा। तो यह उपाय आपको जरूर करने हैं। तो आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं, पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे। तो आज का वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और अपने इष्ट मित्रों के साथ हमारे वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि अधिक से अधिक लोग हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सकें। तो जय माता दी, हर हर महादेव शंभु।